दोस्तों, जहां एक तरफ मोटापे से लोग परेशान हैं, वहीं दूसरी तरफ मेरे पास कॉल आते हैं कि सर हम बहुत ही अंडरवेट हैं, हम बहुत ही कमज़ोर हैं, हम क्या खाएं क्या पिएं, हम कौन सा योगा करें, कौन सी हम एक्सरसाइज करें। तो फाइनली मैं आज आपके लिए एक वीडियो बना रहा हूं। तो यदि किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें। तो सबसे पहले मैं बताता हूं कि क्या खाना है आपको। दोस्तों, जो भी अंडरवेट है वो एक चम्मच शाम को सतावर चूर्ण लें। सतावर चूर्ण के बाद में आपको केला खानी है। दिन के अंदर केला खाओ, खजूर खूब खाओ। तो आम का जब सीजन होता है तो उन उस टाइम में आपको आम खूब खाने हैं। और उसके बाद में फिर आप दूध है, दही है और घी है, ये खूब उपयोग में लो जितना हो सके। कई लोग कहते हैं कि सर हम खाते तो खूब हैं लेकिन हमारे खाया पिया लगता ही नहीं है, तो उसका मैं अब इलाज बताता हूँ उनको। वो करो कपालभाति, कपालभाति करो कम से कम 10 से 15 मिनट या आधा घंटा। उसके बाद आप सूर्य नमस्कार करो, दंड बैठक लगाओ, कुछ दौड़ लगाओ। इसके बाद में फिर आपको थोड़ा वर्कआउट कर लो, एक्सरसाइज कर लो आने के बाद में। अब मैं आपको बताता हूँ, तो इवनिंग में एक चम्मच सतावर चूर्ण हो गया। उसके बाद में आपको खाना खाने के बाद में आपको एक चम्मच च्यवनप्राश और एक गिलास दूध लेना है। यदि किसी को खाली दूध अच्छा नहीं लगता हो तो उसके अंदर आप शिलाजीत, हल्दी, केसर ये चीज़ें मिला लोगे तो आपकी इम्यूनिटी भी जो है इससे बूस्ट होगी, आपका ऑक्सीजन लेवल भी अच्छा रहेगा और आपके इंटरनल जो है सारे सिस्टम को ये मजबूत कर देगा। तो आप ये दूध पिएंगे तो आप एकदम हेल्दी हो जाएंगे, स्मार्ट हो जाएंगे और आपका वजन कुछ ही दिन में आप देखोगे तो ये चीज़ें जो मैंने बताई ये सब चीज़ें खाओगे तो आपका कुछ ही दिन के अंदर वजन बढ़ने लगेगा और आप बहुत ही अपने आप में बहुत ही बेटर फील करोगे। फिर आप मुझे याद करोगे कि सर वाह क्या नुस्खा बताया था। तो मैं आपके लिए ये वीडियो लेकर आया था। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।